अगर आपको अपने फोटोज़ और वीडियोज़ में Background blur करना पसंद है, जैसे कि मेरे वीडियो में आपको दिख रहा होगा पीछे Background में, तो ये वीडियो में मैं सारी टिप्स आपको बताऊंगा कि कैसे एग्जैक्टली आपको Background blur करना है फोटोज़ में, वीडियोज़ में, किसी भी लेंस के साथ में और किसी भी कैमरा के साथ में। तो पूरा वीडियो एंड तक देखना। तो टिप्स स्टार्ट करने के पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं बहुत इंटरेस्टिंग वीडियोस बनाता हूँ फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी रिलेटेड। तो अगर आपको किसी भी चीज़ में इंटरेस्ट है तो आपको बहुत मज़ा आएगा इसे वीडियोस देखने में। तो स्टार्ट करते हैं टिप्स के साथ में। तो फर्स्ट थिंग आपको करनी है, जो भी आपके पास में लेंस है आपको उसको उसकी मैक्सिमम फोकल लेंथ पे उसको यूज़ करना है। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास में ये है कैनन का लेंस, जिस is eighteen to fifty five, आपको शायद दिख रहा होगा, फोकस हो जा। हम्म, तो ये मैंने सेट कर रखा है 55 पर, क्योंकि ये 55 एम एम की इसकी मैक्सिमम फोकल लेंथ है। अगर आपके पास 55 टू 250 है या 50 टू 300 लेंस है, जो भी लेंस है आपको उसको उसकी मैक्सिमम फोकल लेंस पे या लेंथ पे यूज़ करना है। अगर आपके पास प्राइम लेंस है, जैसे फॉर एग्जांपल ये है Yongnou का 50 एम एम प्राइम लेंस, तो इसको आप ऑब्वियसली फोकल लेंथ चेंज नहीं कर सकते, तो आपको उसको तो फिक्स फोकल लेंथ पे ही यूज़ करना पड़ेगा। This is the first thing you need to do. Second चीज़ जो आपको करनी है वो है आपको अपनी एपर्चर को सबसे वाइड ओपन खोलना है, यानी एफ नंबर जो आपके उस पर होता है उसको सबसे कम लेकर जाना है। अगर आपके पास अब Kit Lens है तो kit lens usually 3.5 to 5.6 aperture range में होते हैं, यानी वाइडेस्ट यानी सॉरी फोकल लेंथ जब मैक्सिमम होती है तो दे सपोर्ट एपर्चर ऑफ 5.6, तो इसके नीचे आप नहीं जा पाओगे। लेकिन अगर आपके पास प्राइम लेंस है, जैसे आप देख सकते हो इसका एपर्चर भी कंप्लीटली वाइड ओपन है, तो ये 1.8, 1.4, 1.2 डिपेंडिंग ऑन कौन सा लेंस आपके पास में है। जो मोस्ट कॉमन होता है वो कैनन का एस टी एम लेंस होता है विच इज़ 1.8, ये Yongnou का भी 1.8 है। तो आपको अपने कैमरे के अंदर जाकर उस एपर्चर को चेंज करना होगा to the maximum value, that means F number जो है वो सबसे कम रखना होगा। तो तीसरी चीज़ जो आपको करनी है, आपको अपने सब्जेक्ट और कैमरा के बीच के डिस्टेंस को मिनिमाइज करना होगा, यानी आप कैमरा जितना सब्जेक्ट के पास ले जाओगे उतना बेहतर आपका बोके आएगा। मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ। मेरे हाथ में एक कैमरा लेंस है, अगर उसको मैं कैमरा के फ्रंट में या लेंस के पास में लेकर आऊँगा, जैसे जैसे पास में आऊँगा फोकस में आने के बाद, तो आप देखोगे कि Background एकदम बहुत ही बढ़िया बोके हो जाता है, और जैसे ही थोड़ा थोड़ा दूर लेके आऊँगा वैसे ही वापस से बोके थोड़ा कम हो जाएगा, ब्लर रहेगा। बट अगर आपको एकदम एक्सट्रीम बोके चाहिए, एक्सट्रीम Background blur चाहिए, तो आपको अपने, अ, सब्जेक्ट को पास, ज़्यादा से ज़्यादा पास रखना होगा आपके लेंस के। तो चौथी चीज़ जो आपको करनी है कि आपको अपने सब्जेक्ट और अपने Background के बीच के डिस्टेंस को मैक्सिमाइज करना होगा, यानी बढ़ाना होगा। जितना ज़्यादा डिस्टेंस आप रख सकते हो उतना आपको रखना पड़ेगा। अब ये दीवार के अंदर या ये रूम के अंदर तो मैं दीवार पीछे नहीं कर सकता, मैं डॉक्टर स्ट्रेंज नहीं हूँ कि मैं इसको पुश करूँगा और दीवार हट जाएगी, बट मैं आपको एक बाहर जाके एक डेमोन्स्ट्रेशन दिखाता हूँ कि कैसे Background के पास होने से बोके पे फ़र्क पड़ता है। एंड जितना ज़्यादा आप देखोगे बोके बढ़िया करने के लिए आपको जितना Background आपका दूर होगा उतना बढ़िया आपको बोके निखर के आएगा, या दिख जितना भी बढ़िया बोके बन के आएगा।
तो मैंने आपको चार टिप्स बताई, मैं आपको फटाफट से उसका रिकैप दे देता हूँ। सबसे पहले आपको अपनी फोकल लेंथ जो है उसको मैक्सिमम रखना है। जो भी लेंस आपके पास में एटीन टू फिफ्टी फाइव है तो फिफ्टी फाइव रखना है, फिफ्टी फाइव टू फिफ्टी हो तो टू फिफ्टी रखना है, सेवेंटी थ्री हंड्रेड हो तो थ्री हंड्रेड रखना है। अगर आपके पास में और सिक्स हंड्रेड एम एम या कुछ और लेंस है तो उसको आप यूज़ करके जितना मैक्सिमम फोकल लेंथ रखना है, फर्स्ट थिंग वो करनी है। सेकंड चीज़ आपको करनी है, आपको एपर्चर को वाइड ओपन करना है, यानी एफ नंबर जो आपके कैमरा पे आता है उसको आपको सबसे लोएस्ट रखना है। तो अगर आप 3.5 से नीचे, 2 से नीचे, 1.8 जितना नीचे जा सकते हैं आपके लेंस के अकॉर्डिंग उसको आपको उतना नीचे लेके जाना है। तीसरी चीज़ आपको करनी है कि आपको अपने सब्जेक्ट को कैमरा के बिल्कुल पास लेके जाना है। जितना जितना आप पास लेके जाएंगे आपको दिखता जाएगा कि बोके उतना बढ़िया होता जाएगा। और चौथी टिप है, आपको Background ऐसा रखना है, फ्रेमिंग ऐसी रखनी है कि Background का डिस्टेंस जो आपके सब्जेक्ट से है वो दूर होता जाए। जितना Background दूर होता जाएगा उतना बढ़िया बोके बनता जाएगा। एंड ये जो टिप्स मैंने आपको बताई है वो कोई भी कैमरा के साथ में काम करती है, भले मिररलेस हो, सोनी का हो, कैनन का हो, कोई भी लेंस के साथ काम करती है। Kit Lens के साथ भी काम करेगी, प्राइम लेंस के साथ भी काम करेगी, इवन सस्ते लेंसेज के साथ भी काम करेगी। तो I hope इस आपको कुछ सीखने को मिला हो, अच्छा लगा हो तो लाइक करो, सब्सक्राइब भी करके जाना, और कोई इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं साइड में डाल देता हूँ, आप उसको देखकर और भी अपनी इंटरेस्टिंग फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी की टिप्स सीख सकते हो। मेरा नाम युवराज है, आप देख रहे हो Pixel Matter. मिलेंगे अगले वीडियो में।